नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी पर। b.ed प्रवेश परीक्षा 2022 आखिर कब तक आप सभी के आवेदन शुरू होंगे? उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आरक्षण घोटाले की जाँच के बाद उन्नीस हज़ार सीटों का घोटाला, ऐसा अभ्यर्थी कह रहे हैं। क्या सही में उन्नीस हज़ार सीटों के साथ में घोटाला हुआ है? और जैसा माननीय अखिलेश यादव जी हर रैली में कह रहे हैं कि आरक्षण के साथ में जो विसंगतियाँ हुई, आरक्षण के साथ में जो घोटाला हुआ है, उसके बाद जो भी सीटें हमको देनी पड़ेंगी अतिरिक्त, वो सीटें दी जाएँगी। यूपी में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती जुलाई माह में अखिलेश यादव जी ने कहा सत्तानवे हज़ार पदों पर। यूपी टेट परीक्षा धांधली मामले में सचिव पर गाज गिर सकती है। लेखपाल की जो भर्ती परीक्षा है जून माह में प्रस्तावित। इन सभी खबरों के बारे में आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिलने वाली है। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने अपना चैनल एग्जाम अड्डा फाइव स्टडी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिए, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से आप सभी को हर क्षेत्र के बारे में जानकारी मिलती है लगातार, वो भी सौ फीसदी ऑथेंटिक जानकारी। तो जैसा आप सभी जानते हैं कि b.ed का जो फार्म है वो फरवरी माह में आ जाता है, लेकिन इस बार ऐसा क्यों नहीं हुआ है, इसके दो प्रमुख कारण हैं। पहला प्रमुख कारण है उत्तर प्रदेश में चुनाव, और दूसरा प्रमुख कारण ये है कि हो सकता है इस बार कुछ परिवर्तन हो, हो सकता है इस बार b.ed आपके एक साल का भी हो, चार साल का भी हो और दो साल का भी। इसी वजह से अभी तक b.ed का जो एंट्रेंस का फार्म आया ही नहीं है। और एक बात और है, कौन संस्था इस बार b.ed की प्रवेश परीक्षा कराएगी, लेकिन पिछले कई सालों से b.ed की जो प्रवेश परीक्षा है लखनऊ विश्वविद्यालय कंडक्ट कराती रही है। तो अब देखना ये दिलचस्प होगा कि आप लोगों का जो b.ed की प्रवेश परीक्षा का फार्म संभवतः इसी महीने आ जाएगा। दस पंद्रह मार्च तक आप सभी के समक्ष b.ed एंट्रेंस का जो फार्म है वो आपको देखने को मिलेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमारे संस्थान में निःशुल्क एडमिशन लेने के लिए जो एससी भाई हैं, पचास परसेंट पचास परसेंट जिन एससी भाइयों का ग्रेजुएशन में है वो लोग हमारे संस्थान में निःशुल्क एडमिशन ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, उस लिंक के माध्यम से आप लोग जुड़ जाइए। और साथ में जो हमारे जनरल ओबीसी के भाई हैं उनको तीन से चार किस्तों में फ़ीस जमा करनी रहती है, और वो भी मिनिमम फ़ीस उन लोगों के लिए भी हमारे संस्थान में द्वार उन लोगों के लिए खोले गए हैं, क्योंकि तमाम जो हमारे भाई बहन हैं रुपए के अभाव में देखने को मिलता है वो b.ed नहीं कर पाते हैं। लेकिन हमारे संस्थान द्वारा लगातार विगत दस वर्षों से ऐसे अभ्यर्थियों को निःशुल्क एडमिशन दिया जा रहा है एससी भाइयों को और जनरल ओबीसी भाइयों को मिनिमम फ़ीस पे उनका एडमिशन लिया जाता है। बस शर्त यह है कि आप लोग b.ed का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए रहें और साथ में एससी के जो भाइयों का फार्म का एंट्रेंस का फार्म होता है लगभग साढ़े सात सौ रुपये, वो भी हमारे कॉलेज के द्वारा दिया जाता है। तो जो इच्छुक भाई बहन हैं तो उन लोगों के पास ये वीडियो शेयर कीजिए, उनको भी बताइए कि हमारे संस्थान द्वारा निःशुल्क एडमिशन दिया जाता है और हमारे ग्रुप के माध्यम से आप लोग जुड़ जाइए, वहाँ पर आप लोगों को पूरी जानकारी मिलती रहेगी अप टू डेट। अब बात करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती ऐसा विवादित भर्ती है जो आज तक कंप्लीट नहीं हुआ। फोर्थ लिस्ट आई, आरक्षण की जो विसंगतियाँ हुई थी, सरकार ने खुद माना कि हाँ आरक्षण के साथ में गड़बड़ी हुई है, इसी वजह से हम लोग अड़सठ सौ सीटों पर फोर्थ लिस्ट जारी कर रहे हैं। लेकिन छात्र, एक धड़ा छात्र जो है वो कह रहा है कि उन्नीस हज़ार सीटों पर आरक्षण के साथ में घोटाला हुआ है, उन्नीस हज़ार सीटें आरक्षण भाइयों को मिलना चाहिए। जनरल के जो कैंडिडेट हैं वो कह रहे हैं पूर्ण समायोजन हो। दूसरी तरफ जो ओबीसी एससी भाई कह रहे हैं कि उन्नीस हज़ार सीटों पर आरक्षण का जो घोटाला वो उन्नीस हज़ार सीटें दी जाए। दूसरी तरफ अखिलेश यादव जी हर एक चुनावी जनसभा में घोषणा कर रहे हैं कि हमारी सरकार बनने के बाद आरक्षण की जो विसंगतियाँ हुई हैं उसको दूर किया जाएगा और जो भी सीटें देनी पड़ेंगी हमको वो सीटें दी जाएंगी, साथ में जांच कराई जाएगी, जो दोषी पाया जाएगा उसको जेल में डाला जाएगा। अब देखना एक दिलचस्प है कि अखिलेश यादव जी की सरकार उत्तर प्रदेश में आती है या नहीं, लेकिन उन्होंने युवाओं के लिए लगातार घोषणाएं पे घोषणा करते जा रहे हैं। अब बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में, तो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती में जो अखिलेश यादव जी ने कहा कि सत्तानवे हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती की घोषणा हम करते हैं और जुलाई माह में संभवतः आपके समक्ष सत्तानवे हज़ार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो अखिलेश यादव जी लगातार युवाओं को साधने का काम कर रहे हैं, कह रहे हैं कि हमारी सरकार बनने के बाद 11 लाख जो सरकारी रिक्त पद खाली हैं उनको भरा जाएगा, पुरानी पेंशन योजना बहाल किया जाएगा, पाँच साल गरीब भाइयों बहनों को मुफ्त राशन दिया जाएगा, कोई भी फसल खरीदा जाएगा वो एमएसपी के रेट पे खरीदा जाएगा और साथ में किसानों के लिए 300 हर एक जो उत्तर प्रदेश के निवासी हैं उनके लिए 300 यूनिट मुफ्त मुफ्त बिजली की घोषणा भी की है। तो लगातार गरीबों भाइयों बहनों के लिए अखिलेश यादव जी की घोषणा जारी है। अब देखना यह है कि कितने अभ्यर्थी, कितने नौजवान, कितने हमारे बुजुर्ग लोग कितना सपोर्ट करते हैं, क्योंकि अगर आपके पास नौकरी रहेगी, अगर आपके पास जेब में पैसे रहेंगे, तभी आपका परिवार खुशहाल होने वाला है। ना हिंदू के नाम पर, ना मुस्लिम के नाम पर, ना सिख, ना ईसाई, आपका जो विकास होगा वो आपके पैसे से, आपके कर्म से विकास होगा। तो आप जो भी पार्टियाँ आपके विकास के बारे में घोषणाएँ कर रही हैं, आप लोग उनका ध्यान दीजिए, ना कि आप लोग हिंदू मुस्लिम तुष्टिकरण में बजिए। नहीं तो फिर आप लोगों को जो पिछले पाँच सालों में लाठी डंडी खाने को मिले हैं उत्तर प्रदेश में, वही डंडे इस बार भी बरसाए जाएँगे। अब बात करते हैं यूपी टेट परीक्षा के मामले में। यूपी टेट परीक्षा मामले में लगातार निरंतर भंडाफोड़ हो रहा है, धांधली का उजागर हो रहा है। अब देखने को मिल रहा है कि इस बार भी कहीं परीक्षा नामक प्राधिकारी सचिव नप ना जाएँ। जैसा पिछली बार जो यूपी टेट की परीक्षा कंडक्ट हुई थी तेईस तारीख को, उसमें परीक्षा नामक प्राधिकारी के सचिव संजय उपाध्याय जी नप गए थे। इस बार भी कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि धांधली का जो शक है, आपके 2017 का क्वेश्चन पत्र रिपीट हुआ, कहीं ऐसे ऐसा तो नहीं है इस बार डिजिटल पेपर आउट हुआ कि 2017 का पेपर अब हम बनाने जा रहे हैं। आप लोग 2017 का पढ़ लीजिए और आप लोग अच्छे नंबर पा जाइए। तमाम बातें हो सकती हैं। अब बात करते हैं लेखपाल भर्ती के बारे में। तो लेखपाल जो भर्ती परीक्षा है, अभी तो पेट जो एग्ज़ाम हुआ उसके बाद शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि कोई कह रहा है कि एक लाख लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जाए किया जाएगा, कोई कह रहा दो लाख। लेकिन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से कोई भी सटीक जानकारी बात करने पर निकल के नहीं आ रही कि कितने लोगों को शॉर्टलिस्ट किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के जो सचिव हैं वो भी भाप फूक फूक के कदम रख रहे हैं, क्योंकि वो भी देखना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में किसकी सरकार बनने वाली है, बीजेपी की या समाजवादी। ये तो कन्फर्म है उत्तर प्रदेश में कि सरकार दो लोगों की बनेगी, या तो बीजेपी की बनेगी या समाजवादी पार्टी की। अब देखना दस तारीख को है कि किसकी सरकार उत्तर प्रदेश में आ रही है और जो लेखपाल की भर्ती परीक्षा संभावित है कि जून माह में आप लोगों की संपन्न करा ली जाएगी। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। ऐसे जानकारी के साथ चैनल के साथ जुड़िए। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए अधिक से अधिक।